कहने का ये तात पहर है कि जो जैश्री राम जैश्री राम चिलाते हैं वो नपुनसक हैं इस समय जो परतमान सिती जता रही है वो नपुनसक है क्योंगे सिर्फ चिलाने से नहीं कुट्ते भौगते हैं कहा गया है हमारे कहावतों में हमारे जो पुर्खेते वो कहे हैं कि जो बादल गरस्ते हैं वो बरस्ते नहीं है तो जिन बादलों को गरजना होता है वो बरस्ते नहीं इसका मतलब आप समझ लीजिए कि जिनको कुछ करना होता है वो भौकते नहीं है वो चिलाते नहीं है वो क आपको बता दे आप लोग को पता भी होगा इस समय हल चल चल रहा है सभी चैनलों पे आधी पुरुष्ट जो मोबी आई है रिमाड से रिलेटेड इस मोबी के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे मोबी तो आई है अभी मैंने फेस्बूक और सारे सोचल मीडिया पर इसका देखा भी कि बहुत भद्दे भद्दे कमेंट्स बहुत भद्दे भद्दे डायलों इसमें लिखे गए हैं जो कि हमारे सनातर परमपरा के लिए सही नहीं है और कहीं भी यह चीजे हमारे जो संसकार में वो थी ही नहीं हमारे रामाल में माभारत में ऐसी कोई चीजे थी ही नहीं तो यह चीजे आ कहां से रही हैं कौन ला रहा है यह हमें समझ में नहीं आ रहा है और चुकि हिंदूत की सरकार है यह साजिश के तहत किया जा रहा है हिंदू को बननाम किया जा रहा है, हिंदू संसकार को बननाम किया जा रहा है इसके पीछे लोगों की क्या मंसा है ये हमें खुद समझ में नहीं आ रहा है कहीं न कहीं जो राम से रिलेटेड है, राम को इसमें मारने का सीन दिखाया गया है भगवान का जो जिसे हिंदू सनातन धरम पुजा करता आ रहा है और इसमें भगवान को ही मारने की जो सीन है हनुमान जी पे अबदर टिमपडी का जो असोबनिया है इसको लेकर आप क्या कहेंगे पहली बात तो जो उसमें डायलोग्स वगर लिखे गए है जो समवाद लिखे गए हैं वो हमारे संस्कार में कहीं नहीं है और ये बना कॉन रहा है और लिख कॉन रहा है पहली बात तो यह कि क्या हमारे जो इन्दू संगटन है विश हिंदू परशद है, लिष विवा वाहनी है हिंदू यवा वाहनी के अमरी सिम भोला मैंने सुना है कि वो हिंदू तक ये प्रती बहुत जागरुग रहते हैं तो अभी तक तो उन लोगी तरफ से कोई ऐसा विरोध जताया नहीं गया है हाला कि मैं भी विश्व हिंदू परस्टर लाबोर से जुड़ी हूँ मैं महा उसमें अध्याश हूँ तो लेकिन हमारे मन में अभी चीजों को देख रही थी परक रही थी चूँकि हम लोग रही है तक जाने के लिए उसके सत्यता को जानना जरूरी होता है अभी तक यह था कि भ्रामक चल रही हैं चीजे लेकिन सत्यता तक जब यह चीजे जादा हो रही है और आप तो यह एकदम बदाश के बाहर हो जा रहा है कि हमारे प्रभूश्री राम के उपर इस तरह हनुमान जी जो तो सर पकड़ के बैढ़ गए कि योगी आदित जी के राज में इस सरातन परमपरा राज में जो हर वेक्ति अपने आपको हिंदू पॉर। जैश्री राम करने वाले कहा चले गए उनको आप क्या संदिश देना चाहेंगी जो जश्री राम चिलाते हैं वो नपुनसक हैं इस समय जो परतमान सिती जता रही है वो नपुनसक है क्योंगे सिर्फ चिलाने से नहीं कुट्थे भौकते हैं कहा गया है, हमारे कहातों में हमारे पुरखेते वो कहें हैं, कि जो बादल को घरजना होता है वो बरशते नहीं है। सरकार में बैटे हुए हैं वो भी नपनसक है अभी आप वरांड़सी में ही है और वरांड़सी के हर थेटर में हम वो भी देखी गई है वरांड़सी वासियों को क्या संदिश देना चाहेंगे खास तोर से मैं वारांट सी अपनी जो हमारी जनता है हमारी आध्यात्पिक नगरी है बाबा भोले रात की नगरी है विश्वनात की नगरी और हमारी नगरी जो है विश्व में विख्यात है तो हम यही निवेदन करना चाहेंगे हमारे वाराणसी की जंता से अपने प्रभू श्री राम और अराध्य हनुमान जी का ऐसा अपमान ना होने दे हमारी आपसे हाथ जोड़कर विंती है और जो वाराणसी की जंता है वो सभी सड़कों पर उतरे एक साथ और अपना जंडा जो ज़ंडा लेकर उतरिये और इस फिल्म को बाई काट करी इस फिल्म को लगने मत दीजी और जिनोंने इस फिल्म को बना कर कुर्कृत किया है उनको उस फिल्म को चलने ना दिया जा और उनको सजा दी जाए अपम एक सवाल आपसे और होगा जो छोटे बच्चे हैं मीडि पर इसका क्या आसर पड़ेगा? जो फिल्में आती हैं यो और भी हानिकारक प्रभाव डालती है तो जो हमारे बच्चे हैं संसकार हिन तो हो ही रहे थे ये इंटरनेट और सोशल मीडिया के माद्य हम से और इस तरह की जो मूवी है ये हमारे जो संसकार हिन बच्चों को एक आप बागेशर बाबा की ही बात न करें जो हमारे जो सारे संत हैं जो नागा सादू है जो नुपर शर्मा के एक बात कहने पर जो उटखड़े हुएते वो आज कहां चले गए हैं जो हमारे जो संत माने जाते हैं वो असंग के संत कहां है नागा सादू कहां है जो सनातन प्रेमी सादू है जिनोंने तपस्या की और इस देश में अपने आपको संत कहलाने लगे बड़े बड़े पीठा दिश कहां है जो मंदिर मठ में बैटे हैं वो लोग कहां है वो सडकों पर क्यों नहीं उतर रहे हैं मेरा यही सवाल है आज कि यह क्यों नहीं उतर रहे हैं और देखिए जहां तक आम जंता की बात है तो हम और आप एक बार हिम्मत कर सकते हैं क्योंकि हम बेपरिवेश को देख रहे हैं और हमारे में कुछ हद तक हिम्मत है लेकिन जो हमारी आम जंता है उनको महेंगाई में बेरोजगारी में इस तरह उलजा दिया गया है कि वो इन सब मुद्दों पर फोकस ही नहीं कर पाती क्योंकि वो गरीब वेक्ती आम आदमी अपने घर में दाल लोटी जुटाए या इन सब मुद्दों पर वो सड़क पर लेकर उतरे हैं मेडम सेंसर बोड ने इस मोवी को पास कर दिया सेंसर बोड तक की गलती है क्योंकि सेंसर बोड एक पढ़ा लिखा कमेटी होगा कोई अनपर जाहिल तो होगा नहीं और उसको ये भी पता है उसको भी पता है कि हमारे संसकार क्या है ऐसा नहीं कि हमारे भगवान अलग है उसके भगवान अलग है ठीक है ना भगवान तो सबके एक ही है तो उसको भी पता होगा लेकिन हो सकता है कि कुछ पैसों के लालच में या कुछ और लालच में उसने फिल्म पास भी कर दियो तो गलतिया हुई है अगर तुरिया तो होती है लेकिन उसको सही समय पर सुधार लेना ये हमारा काम है ये ह पाने वाला जो उनका बविश है उनको ग्रहन लगा देना चाहिए जी मैं बिलकुल कहना चाहूंगी आपके चैनल के माद्यम से कि हमारे जो माननी प्रधान मंत्री जी हमारे जो माननी यह दिना जी मुख्य मंत्री हैं हमारे उत्तर प्रदेश के इससे हमको हमारे जो सनातन प हमें गहरा आघात पहुंचा है इस फिल्म से हमें बहुत गहरा आघात लगा है और हम बहुत तकलीफ में हैं कि हमारे आराद का इस तरह मजा को लाया जा रहा है चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में और आपने सुना अगर मेडम की बात कैसी लगी हो यदि आप इनके बात विचारों से संतुष्ट हो तक कमेंट बाक्स में अपनी राय जरूर दीजेगा कि हमो भी बंद होना चाहिए कि नहीं बंद होना चाहिए और जिन लोगों इस मोवी को बढ़ावा दिया और जिनों ने भी इस मोवी को पास किया है उनके उपर भी करवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए कमेंट बाक्स में अपनी राय जरूर देजिएगा लेता हूं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में फिलाल इतना ही धन्यवाद